Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं बीईएल के बारे में, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, जो कि हमारे मेंबर ने ही रिक्वेस्ट किया है। तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स एनालिसिस के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के डेली फ्री लर्निंग ट्रेड्स वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, short term long term stocks मिल जाएंगे, वो जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं जब अच्छे लेवल पर होता है। आज क्योंकि एक परसेंट नेगेटिव है, तो ओवरऑल अगर हम मार्केट देखें तो देखिए, आ, मैंने आपको पहले भी कहा था, ये जो है एक अच्छा ब्रेकआउट लेवल होने वाला है। इसको अगर हम ब्रेकआउट करके निकलते हैं, इसके ऊपर कोई कंफर्मेशन मिलता है तो एक अच्छा मोमेंटम दे सकता है। अब क्योंकि एक परसेंट नेगेटिव हो गया है तो इसलिए आप नेगेटिव इसको नहीं बोल सकते हो, ये चीज़ समझिएगा, ठीक है। ये बेसिकली एक साइडवेज रेंज में है और अपने टॉप पर ही ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ से अगर अब ये ब्रेकआउट करके निकलेगा तो I think one way इसको निकल जाना चाहिए थ्री ट्वेंटी फाइव के लेवल तक। मैंने आपको पहले भी कहा है कि बाइंग का जो कन्फर्मेशन है वो बहुत कम है, मतलब बाइंग जाने के जो चांसेस हैं वो बहुत कम है, ठीक है। तो अगर बाइंग कर रहे हो तो डेफिनेटली आप रिस्क में होने वाले हैं। तो अगर आप बाइंग करने के लिए प्लान करते हो, अच्छा दिख रहा है, अगर आप नॉर्मल पैटर्न के अकॉर्डिंग बात करोगे, चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग बहुत अच्छा है, रेजिस्टेंस के ऊपर होल्ड कर रहा है कंटिन्यू और एक ही लेवल पर आपको ये साइडवेज देखने के लिए मिल रहा है। तो एक परसेंट दो परसेंट ऊपर नीचे होने से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो अभी के लिए अगर ये ब्रेकआउट करके निकलता है, मतलब ब्रेकआउट ऑलरेडी दे दिया है, अभी अगर ये हाई ब्रेक करता है यहाँ पर तो आपको करीब 325 और 340 तक का हम टारगेट प्लान कर सकते हैं। 340, अ, जो 335, 325 का जो लेवल है, ये जो लेवल है इसके हिट करने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन 340 जाने के चांसेस थोड़े से वहाँ से कम है, ठीक है। कोल इंडिया देख लेना, कोल इंडिया से आपको समझ में आ जाएगा जो मैंने एनालिसिस दिया था, वहाँ से आपको ज़्यादा अच्छा आइडिया लगेगा। तो फिलहाल अभी की कंडीशन में बाइंग साइड पर है, बाइंग के लिए होल्ड कर रहा है, लेकिन अगर ये दो ढाई परसेंट भी अगर नेगेटिव आता है या तीन परसेंट यहाँ पर नेगेटिव आता है, तो ये अगर फिर इसी रेंज में आ गया तो अगेन ये साइडवेज हो जाएगा, जो मैंने आपको पहले भी दिया हुआ था थ्री हंड्रेड के आसपास, इन्हीं लेवल से मैंने शेयर किया था ब्रेकडाउन, और वहीं पर अभी भी ये ट्रेड कर रहा है। तो क्योंकि सेम लेवल पर आ चुका है तो यहाँ से अगर ब्रेकआउट देकर निकलता है तो वो डेफिनेटली पॉजिटिव है। मैंने आपको पहले भी कहा था, अभी भी रिपीट कर रहा हूँ। अगर हम फिर दो तीन परसेंट नेगेटिव आकर इसी रेंज में आते हैं तो ये पूरा साइडवेज रेंज होने वाला है और इस रेंज के नीचे ब्रेकडाउन है जो आपको थ्री फोर्टी, थ्री ट्वेंटी के लेवल तक ले जाएगा। तो अभी के लिए वेट करो, बाइंग साइड के लिए ही होल्ड कर रहा है आपका। अगर आप स्टॉप लॉस लगाना चाहें यहाँ पर आप स्टॉप लॉस लगाकर कंटिन्यू कर सकते हो। मैं अगर अपनी बात करता हूँ तो जैसे सपोज मैं अगर हंड्रेड हंड्रेड क्वांटिटी अगर बाइंग करता हूँ स्टॉक्स में नॉर्मली, तो इस स्टॉक में सिर्फ मैं फोर्टी क्वांटिटी या थर्टी क्वांटिटी ही ऐड करने के लिए प्लान करूँगा अगर मुझे बाइंग प्लान करना है, ठीक है। तो ये व्यू रहेगा इसमें ट्रेडिंग का, अगर हमें बाइंग प्लान करना है शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए बाइंग नहीं बनेगा, ऑलरेडी स्टॉक काफ़ी स्ट्रेच हो चुका है। आने वाले टाइम में अगर कभी करेक्शन दिखता है तो हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.